नमस्कार मैं हूँ अमीद सिंग और आप देख रहे हैं दृष्टी नाव जारगंड में सरकारी जमीन को अपने कबजे में करकर और अपने नाम से रजिश्ट्री कराने का खेल बदस्तूर जारी है ऐसे में हमारे साथ सरकीर ओफिसर मौजूद हैं उनसे हम जानते हैं कि खेलगाओं के पास किस बैक्ति के दौरा कितना जमीन जो है वो सरकारी जमीन पर कबजा किया गया है किन बैक्ति के दौरा यहां पर जमीन कबजा किया है कब से कभजा किया हुआ है जमीन सरकारी है किसका है इदर फिल हाल ही मने देखे हम लोग की वो निर्मान काम चालू किया हैसे ऑंलाइन में कुछ चगा लिया आम अमुमन देखा जाता है यहां पर जिस तरीके से बंदर बाठ जमीन का चल रहा है हर छेतर में कहीं न कहीं लोग लगे हुए हैं सरकारी जमीन हडपने में क्या कहिएगा इस पर जिस तरीके से इस तरह का खेल चल रहा है बिलकुल सही है यह मना सरकारी जमीन का गबन करने में सारे जह सो दलाल लोग लग गए है सर अब जिस तरीके से ये प्लॉट सामने आया है कि सरकार का प्लॉट है और इसे जब अपने कभजे में किया जा रहा है तो इस पर क्या कुछ कारवाई की जाएगी सर आगे हम समझते हैं कि इस पर प्राथमिकी करके उसको अतिकर्मन बात संख्या चला करके रोकने का कोशिस क किया जाएगा कि अब जो भी बेक्ति कभजा करते हो तो तो कर्मन ही हुआ अगे क्या इसमें प्रावधान क्या है और उन पर कुछ मुकदमा भी दर्ज होगा क्या होगा इस पर लेकर देखिए अब आगे हमारे मने जो स्यों साहब है आगे कुछ करेंगे अब अपना नाम तो यह हमारे साथ मोजूद थे बढ़गाई के अमीन जिनोंने बताया कि लगातार जारखन में इस तरीके का सरकारी जमीन का बंडर बाट और खेल लगातार बदस्तूर जारी है सयोगी रिकी राज के साथ अमीद सिंग दृष्टी नाव